मुझे इस जिम की मेंबरशिप चाहिए।
तो दोस्तों, आज हम जानेंगे ullu की webseries टक एपिसोड वन के स्टोरी के बारे में। इस webseries के स्टार्टिंग में दिखाया गया है कि शैलेश नाम का एक gym trainer होता है और वो शादीशुदा औरतों को रात में उनके घर जाकर उनके साथ खूब एक्सरसाइज करता है। अब कौन सी एक्सरसाइज करता है ये आप समझ ही गए होंगे। शैलेश जिम में आने वाली शादीशुदा औरतों के बीच बहुत फेमस होता है, सब उसे शैली नाम से जानते हैं। शैलेश के पास एक मैजिकल पिल होती है जिसे खाने से शैलेश एक बार में तीन राउंड तक मार सकता है। जिम में आने वाली हर शादीशुदा औरत को शैलेश संतुष्ट करता है। जिम में एक रिसेप्शनिस्ट भी होती है जिसका नाम रिंकी होता है। जिम में आने वाले सभी क्लाइंट्स को जिम की मेंबरशिप देने का काम इसी का होता है। शैलेश जब भी जिम में आता है रिंकी के साथ फ्लर्ट करते रहता है, पर रिंकी को पता होता है कि शैलेश एक नंबर का कमीना है जो कि जिम में आने वाली सभी औरतों के साथ मुंह काला करता है, इसलिए वो शैलेश को सीरियसली नहीं लेती। शैलेश रोज रात को औरतों के साथ रात वाले एक्सरसाइज करता है, इसलिए वो रोज सुबह जिम में लेट हो जाता है, जिससे जिम का ऑनर जिसका नाम प्रभाकर होता है वो शैलेश पे काफी गुस्सा हो जाता है। तो शैलेश रिंकी से कहता है कि तू मेरी एंट्री जल्दी कर देते जा ताकि मुझे बॉस की डांट ना पड़े। तो रिंकी कहती है तू क्या मेरी वजह से लेट हो जाता है जो मैं तेरे लिए ये सब करूं? उसी वक्त जिम में एक हॉट सी औरत मेंबरशिप लेने आ जाती है, तो शैलेश उसे लाइन मारने लग जाता है। औरत भी शैलेश को लाइन देने लग जाती है। फिर शैलेश रिंकी से कहता है मैडम को जिम का मेंबर बना दो ताकि वो मेरे बेनिफिट्स ले सके। मैडम भी समझ जाती है कि शैलेश किस बेनिफिट की बात कर रहा है, तो वो भी जिम की मेंबरशिप ले लेती है। फिर प्रभाकर सर शैलेश को अपने जिम में बुलाकर बहुत डांटता है कि तेरा बहुत नाटक चल रहा है, तू रोज लेट आ जाता है और तेरी बहुत लोग बुराई कर रहे हैं। तो शैलेश कहता है कि मेरी बुराई सिर्फ मर्द करते होंगे, औरत तो मेरी बुराई कर ही नहीं सकती, वो तो सिर्फ मेरी तारीफ ही करती होगी। साले सभी मर्द जलते हैं मुझसे, अंगूर खाने वालों को अंगूर ना मिले तो उसे खट्टा नहीं बोलते, उल्टा अंगूर खाने वाले को चोर बोलते हैं। तो जिम का ऑनर कहता है अब तू खुले में अंगूर खाना बंद कर, नहीं तो मैं तेरे आलू बुखारे का जूस निकाल दूंगा। और कहता है कि मैंने सुना है कि तू औरतों को घर जाकर रात में ट्रेनिंग देता है, तुझे औरतें ही मिलती है क्या रात में ट्रेनिंग देने के लिए? तो शैलेश कहता है सर मैं जिम के भलाई के लिए ये सब समाज सेवा करता हूँ। ऑनर कहता है वो कैसे? तो शैलेश कहता है ये दुनिया बड़ी जालिम है सर, घर में सास की खिटपीट, पति की झिकझिक, बेचारी औरतों का फिटनेस का क्या होगा। फिर मैं ही रात में उन्हें ट्रेनिंग देकर उन्हें फिट रखता हूँ और मेरे ट्रेनिंग से खुश होकर वो जिम की मेंबरशिप रिन्यू करती है, जिससे आपका भी फायदा होता है। क्या सर मैं गोलियां खा खा कर इतनी मेहनत कर रहा हूँ और आप मुझे डांट रहे हैं? तो जिम ऑनर कहता है गोलियां? मेरा मतलब गालियां खा खा कर। किसी औरत को ठीक से ट्रेनिंग नहीं दी तो वो मुझे और जिम को गालियां देती है। शैलेश की बातें सुनकर ऑनर शैलेश से खुश हो जाता है और उसे पीने के लिए पानी देता है। उसी बीच रिंकी आ जाती है और कहती है सर जिम में एक औरत मेंबरशिप लेने आई है, पर उसकी एक रिक्वेस्ट है, उसे एक gym trainer चाहिए जो घर आकर उसे ट्रेनिंग दे सके।
तो शैलेश कहता है, मैं हूं ना। तो जिम ऑनर रिंकी से कहता है कि एक बोर्ड बनाओ और उस पर लिखो कि हमारे पास घर पे आकर ट्रेनिंग देने वाले जिम ट्रेनर्स भी मिलेंगे। तो शैलेश कहता है, सर, मैं अकेला ही काफी हूँ सभी औरतों को ट्रेनिंग देने के लिए। तो ऑनर कहता है, तू ये सब अकेला कर पाएगा? तो शैलेश कहता है हाँ सर, मेरे पास मैजिक पिल जो है। और इसी के साथ एपिसोड वन खत्म हो जाता है। अब एपिसोड टू में दिखाया जाएगा कि आलिया नाज जिम में मेंबरशिप लेने आती है, फिर शैलेश उसे कैसे ट्रेनिंग देता है हम अगले एपिसोड में जानेंगे। और इसका पूरा एपिसोड ullu app पर अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ullu web series टक एपिसोड वन की स्टोरी? अगर पसंद आई तो video को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम ऐसी स्टोरीज आपके लिए एक्सप्लेन करते रहे। धन्यवाद।